Hello friends, welcome to study tricks. इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं general science youth competition times की, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे फिजिक्स का पार्ट नंबर अठारह। इससे पहले हमने फिजिक्स के सत्रह पार्ट बना दिए हैं और साथ साथ केमिस्ट्री के पार्ट आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। फ्रेंड्स, हमारा मोटिव ये है जल्द से जल्द इस बुक को ख़त्म करेंगे और उसके बाद कोई नई बुक स्टार्ट करेंगे। एक बुक खान सर की मैं आपको करा भी रहा हूँ, जिसमें हम न्यूमेरिकल साइंस के डिस्कस कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने उसकी वीडियो नहीं देखे तो उसके भी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन सा माध्यम के घनत्व किसी ध्वनि तरंग के एक संपूर्ण दोलन में लगने वाला समय है? तो कौन सा है? आवर्तकाल। तो ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, माध्यम के घनत्व में किसी ध्वनि तरंग के एक संपूर्ण दोलन में लगने वाले समय को हम क्या कहते हैं? आवर्तकाल। आपको इसे ध्यान रखना है। इसे हम किससे डिनोट करेंगे? टी से। और अगर आवृत्ति की बात करेंगे तो ये इसका उल्टा हो जाएगा। तो एक सेकंड में लगने वाले दोलनों की संख्या को हम क्या कहते हैं? आवृत्ति। तो आपको इस रिलेशन को ध्यान रखना है। इस रिलेशन से रिलेटेड न्यूमेरिकल आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रति सेकंड इकाई क्षेत्र से गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा की मात्रा को हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, प्रति सेकंड इकाई क्षेत्र से गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा की मात्रा को क्या कहा जाता है? तीव्रता। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि में संचरण कर सकती है। तो ध्वनि किस में संचरण कर सकती है? गैस में भी कर सकती है, द्रव पदार्थ में भी और ठोस पदार्थ में भी। यानी कि इसमें हमारे सारे ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, सभी विकल्प करेक्ट, और तो ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, ध्वनि एक प्रकार की यांत्रिक तरंग है और ध्वनि को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ठोस, द्रव, गैस तथा प्लाज्मा सभी द्रव्यों में ध्वनि संचरण संभव है, किंतु निर्वात में इसका संचरण नहीं हो सकता है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि तरंग की विशेषता नहीं है। आयाम, वेग, हर्ट्ज, आवृत्ति। तो ध्वनि तरंग की इनमें से कौन सी विशेषता नहीं है? आपको इसे भी ध्यान रखना है, हर्ट्ज। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो आपको इसे ध्यान रखना है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हर्ट्ज क्या है? आवृत्ति का मात्रक। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि गमन नहीं कर सकती है। तो ध्वनि गमन किसमें नहीं कर सकती है? द्रव में कर सकती है, ठोस में कर सकती है, हवा में यानी गैस में भी कर सकती है, निर्वात में नहीं कर सकती है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नरम और छिद्रयुक्त सतह का सतहों का उपयोग करके शोर को अवशोषित करने के लिए तकनीक का प्रयोग किया जाता है। तो किस तकनीक का प्रयोग किया जाता है? ध्वनिक सुरक्षा का। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो नरम और छिद्रयुक्त सतहों का उपयोग करके शोर अवशोषित करने के लिए ध्वनिक सुरक्षा तकनीक का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि के कारण उत्पन्न होती है।
तो ध्वनि किसके कारण उत्पन्न होती है? कंपन के कारण उत्पन्न होती है। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, कंपन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि और प्रकाश तरंगों के बारे में सही दिया गया है? तो इनमें से कौन सा दिया गया है, डायरेक्ट आपको आंसर बता देता हूँ। ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग होती है, लेकिन प्रकाश तरंग कैसी होती है? अनुप्रस्थ। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित की भिन्नता के कारण संपीड़न और विरलीकरण उत्पन्न होते हैं। तो किसके कारण होते हैं? हवा के दबाव के। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, जब किसी ध्वनि स्रोत से वायु में ध्वनि उत्पन्न की जाती है तो वो ध्वनि वायु में तेजी से गति करती है। जब वायु में संपीड़न तथा विरलीकरण की एक श्रेणी बन जाती है, ये संपीड़न विरलन ध्वनि तरंग बनाते हैं जो माध्यम वायु से होकर संचरित होती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है। तो ध्वनि की तीव्रता को हम किससे मापते हैं? डेसिबल से। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने का मात्रक इकाई है, तो क्या है? हर्ट्ज। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो आपको इसे ध्यान रखना है, ध्वनि एक प्रकार का कंपन या विक्षोभ है जो किसी ठोस द्रव गैस से होकर संचरित होती है। ध्वनि तरंगें निर्वात में गमन नहीं कर सकती हैं, मैं आपको बता ही चुका हूँ। ध्वनि तरंग को उसकी आवृत्ति के अनुसार विभाजित कर सकते हैं और उसका मात्रा क्या होता है आवृत्ति का? हर्ट्ज। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि निम्न में से क्या एक है? तो ध्वनि निम्न में से एक क्या है? यांत्रिक तरंग। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो ध्वनि क्या होती है? Mechanical wave. अगला क्वेश्चन है, किसी एकल आवृत्ति की आवाज़ को क्या कहा जाता है? तो एकल आवृत्ति की आवाज़ को हम क्या कहते हैं? आपको इसे ध्यान रखना है, टोन। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। एकल आवृत्ति की आवाज़ को हम क्या कहते हैं? टोन या स्वर। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, जब कई आवृत्तियां आवृत्तियों को मिश्रित किया जाता है तब एक आवृत्ति उत्पन्न होती है, उसे हम क्या कहते हैं? नोट या स्वर। उदाहरण के लिए एक संगीत नोट में विभिन्न आवृत्तियां, भिन्न भिन्न पिच की आवाज़ें और आवाज़ और आयाम की टोन होती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा निर्वात में यात्रा नहीं कर सकता है? तो ध्वनि किरणें किसमें निर्वात में नहीं चल सकती हैं? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण, तो हवा के कण क्या करते हैं दोस्तों? तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि एक रूप है जो सुनने की अनुभूति पैदा करती है। तो ध्वनि क्या है? एक यांत्रिक ऊर्जा है। तो ध्वनि एक यांत्रिक ऊर्जा का एक रूप है जो सुनने की अनुभूति प्रदान करता है। तो ऑप्शन इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, हवा में ध्वनि तरंगें होती हैं। तो हवा में ध्वनि तरंगें कैसी होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगें। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। जब किसी माध्यम में तरंग की गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के अनुदिश या समांतर होती है तो ऐसी तरंगों को हम क्या कहते हैं? अनुदैर्ध्य तरंगें। फ्रेंड्स, अनुदैर्ध्य तरंगें सभी माध्यम में उत्पन्न की जा सकती हैं। ये तरंगें संपीड़न और विरलन के रूप में संचरित होती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित पर ध्वनि तरंग भ्रमण करती है। तो किस पे करती है? विभिन्न माध्यमों की भिन्न गति पर। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि उत्पन्न होती है। तो ध्वनि उत्पन्न किससे होती है? आपको इसे भी ध्यान रखा है, वस्तुओं में कंपन होने पर। तो वस्तुओं में कंपन होने पर ध्वनि उत्पन्न होती है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिल्कुल मंद श्रव्य ध्वनि की तीव्रता स्तर क्या है? तो क्या होता है? 0 डेसिबल। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। और मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर कितना होता है? 60 डेसिबल। कितना होता है? 60 डेसिबल। तो आप इसे भी ध्यान रखें, इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अल्ट्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? फ्रेंड्स, अल्ट्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? आपको इसे भी ध्यान रखना है, 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसे मनुष्य के कान नहीं सुन सकते हैं, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। लेकिन कुछ जानवर सुनते हैं, कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ इसे आसानी से सुन सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्यों के लिए ध्वनि का श्रेय श्रव्य सीमा लगभग तक होती है। तो कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो आपको इसे ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, मानव कान की समान श्रव्य सीमा क्या है? तो मानव कान की समान श्रव्य सीमा क्या है? 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य बहुत ऊंची ध्वनि सहन नहीं कर सकता है, वो उच्चतम ध्वनि स्तर क्या है जो मनुष्य सहन कर सकता है? तो कितना तक मनुष्य सहन कर सकता है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार? 80 डेसिबल तक। तो आपको इसे ध्यान रखना है। और जो मनुष्य के लिए सर्वोत्तम ध्वनि मानी जाती है कितनी मानी जाती है? 45 डेसिबल डब्ल्यू एच ओ के अनुसार। इस चीज़ को भी आप ध्यान रखेंगे। और 75 डेसिबल की जो ध्वनि होती है वो मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है, आप इसको भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, श्रवणीय रेंज में से नीचे आवृत्तियों के साथ ध्वनि तरंगों को क्या कहा जाता है? तो उन्हें हम क्या कहते हैं? आपको इसे ध्यान रखना है, इंफ्रो इंफ्रासोनिक। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, इंफ्रासोनिक।
आप इसकी रेंज भी ध्यान रख सकते हैं, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक। तो आप इसकी रेंज ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि आवृत्ति मनुष्यों के लिए श्रव्य नहीं है, यानी सुनने लायक नहीं है। तो कौन सी नहीं है? बाईस हज़ार हर्ट्ज। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अपश्रव्य या इंफ्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति है तो कितनी होती है? बीस हर्ट्ज से कम। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ध्वनि तरंग की गति 340 मीटर पर सेकंड है, यदि उसकी तरंग दैर्ध्य दो सेंटीमीटर है तो तरंग की आवृत्ति क्या होगी? तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है? V बराबर एन लैम्डा। तो v क्या है? वेग, और एन क्या है? आवृत्ति, और लैम्डा क्या है? तरंग दैर्ध्य। तो आपको निकालना क्या है? आवृत्ति निकालना है, तो एन बराबर क्या आएगा? B upon lambda. वेग कितना दिया गया है? 340, और आपको तरंग दैर्ध्य कितनी दी गई है? दो सेंटीमीटर, यानी कि आप इसमें क्या करेंगे? सौ से भाग करेंगे तो सौ आपका ऊपर पहुंच जाएगा। ये कितना आ जाएगा? सत्रह, और ये सौ ऊपर पहुंचेगा तो कितना हो जाएगा? सत्रह हज़ार। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा, सत्रह हज़ार। तो आपको इस तरह के क्वेश्चन ध्यान रखना है। इस फॉर्मूले से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इस फॉर्मूले को आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तरंगे चमगादड़ को उनके रास्ते में आने वाली बाधाओं को पता लगाने में मदद करती हैं। तो कौन सी तरंगे करती हैं? आपको इनका ध्यान रखना है, पराश्रव्य तरंगे। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की तरंगें होती हैं, तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। इन्हें हम क्या कहते हैं? पराश्रव्य तरंगे। फ्रेंड्स, इन तरंगों को कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ सुन सकते हैं, लेकिन मनुष्य इसे नहीं सुन सकता है। ये तरंगे चमगादड़ को उनके रास्ते में आने वाली बाधाओं का पता लगाने में मदद करती हैं। तो आपको इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्यों के लिए श्रव्य ध्वनि की आवृत्तियों की रेंज कितनी होती है? तो कितनी होती है? सोलह हर्ट्ज से बीस किलो हर्ट्ज तक। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगे की आवृत्ति में भी से भी अधिक होती है, तो किससे भी अधिक होती है? बीस हज़ार हर्ट्ज से भी अधिक होती है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। और इंफ्रासोनिक की आवृत्ति बीस हर्ट्ज से कम तथा श्रव्य ध्वनि की आवृत्ति बीस, बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज के मध्य होती है। तो आपको इन सबकी रेंज का ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, हवा में ध्वनि की गति से अधिक गति के रूप में जानी जाती है। तो हवा में ध्वनि की गति अधिक गति सुपरसोनिक के रूप में जानी जाती है। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। किसी पिंड की गति को मैक संख्या कैसे मेजर करते हैं यानी कि मापते हैं। यदि किसी पिंड की गति मैक संख्या के एक से अधिक है तो उसे हम क्या कहते हैं, सुपरसोनिक गति। और मैक संख्या पाँच से अधिक है तो क्या कहेंगे उसे, हाइपरसोनिक या अति प्रध्वनिक गति। तो आप इन सबको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगों यानी कि साउंड वेव्स के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? इन्हें यात्रा करने के लिए किसी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसमें गलती भी आपसे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की गति पर दबाव का क्या प्रभाव पड़ता है? फ्रेंड्स, ध्वनि की गति का दबाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ध्वनि की गति दबाव से प्रभावित नहीं होती है, यानी कि इस पर इससे कोई रिलेशन नहीं होता है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रतिध्वनि तीन सेकंड में वापस आ जाती है। यदि ध्वनि की गति तीन सौ बयालीस मीटर पर सेकंड है तो स्रोत का परावर्तन सतह की दूरी कितनी होगी? तो तीन सेकंड में ध्वनि द्वारा तय की गई दूरी, दूरी है इस बराबर हम क्या होता है, चाल बटे समय, यानी V upon V into T. तो वी कितना दिया गया है, तीन सौ बयालीस, और समय कितना दिया गया है, तीन। तो जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह और तीन तिया नौ और एक दस, तो कितना हो गया ये एक हज़ार छब्बीस मीटर। तो स्रोत परावर्तन सतह से दूरी कितनी होगी, तीन सेकंड में तय की गई दूरी कितनी है, एक हज़ार छब्बीस, और वापस आ रही है तो क्या होगा, इसे हम दो से डिवाइड कर देंगे तो ये कितनी हो जाएगी, पाँच सौ तेरह मीटर। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हवा में ध्वनि का वेग लगभग कितना होता है? तो आपको इसे तो रट लेना है, तीन सौ तीस मीटर पर सेकेंड। तो इसका यूज़ न्यूमेरिकल में भी हो सकता है और आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि दिए गए वेग पर किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति बढ़ाई जाए तो इसकी तरंग दैर्ध्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इस पर क्या प्रभाव पड़ता है आपको इसे भी ध्यान रखना है, इसकी तरंग दैर्ध्य में कमी आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो बी बराबर क्या होता है, एन लैम्डा। तो लैम्डा में और वेग में क्या संबंध होगा, सीधे का, और आवृत्ति में और तरंग दैर्ध्य में क्या होगा, उल्टे का, यानी इसके व्युत्क्रमानुपाती होगा। आवृत्ति को बढ़ाएंगे तरंग दैर्ध्य क्या होगी, कम हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये एक ध्वनि तरंग में 305 किलो हर्ट्ज़ की आवृत्ति है और इसकी तरंग दैर्ध्य 0.1 मीटर है। इसे लगभग 700 मीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो सबसे पहले आपको वेग निकालना है, v बराबर एन लैम्डा से। तो आवृत्ति कितनी दी गई है? आवृत्ति दी गई है तीन पॉइंट पाँच किलो हर्ट्ज़, यानी दस की घात तीन किलो की जगह लगाएंगे। और समय कितना दिया गया है, तरंग दैर्ध्य कितनी दी गई है, जीरो पॉइंट एक। तो आपका वेग कितना आ जाएगा, तीन सौ पचास, तीन सौ पचास आपका वेग आ जाएगा। टाइम निकालेंगे, टाइम निकालने के लिए डिस्टेंस जो दूरी चली गई कितनी है, सात सौ, और समय कितना लिया, वेग कितना है, साढ़े तीन सौ। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो सेकेंड, साढ़े तीन सौ दूनी सात सौ, तो कितना आ जाएगा, दो सेकेंड। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु में ध्वनि की चाल ज्ञात करें। तो वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है, तीन सौ इकतीस मीटर पर सेकेंड। Option number A correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ध्वनि का वेग होता है, तो ध्वनि का वेग कितना होता है आपको ये बताना है। तो फ्रेंड्स आपको ऐसे क्वेश्चन ज़रूर ध्यान रखें। इसमें कौन सा करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन करेक्ट होगा, सर्दियों की तुलना में गर्मियों में अधिक होता है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक माध्यम, एक माध्यम में ध्वनि की गति निर्धारित करता है। तो कौन निर्धारित करता है, माध्यम की प्रकृति। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुद्री जल में ध्वनि की गति होती है। तो समुद्री जल में ध्वनि की गति कितनी होती है, आप इसको भी ध्यान रखेंगे, पंद्रह सौ इकतीस मीटर पर सेकेंड। तो आपको इसे भी ध्यान रखेंगे। लोहे में ध्वनि की चाल कितनी होती है, आप इसको भी ध्यान रखें, कितनी होती है, इक्यावन सौ तीस मीटर पर सेकेंड। समुद्री जल में कितनी होती है, तो समुद्री जल में होती है पंद्रह सौ इकतीस मीटर पर सेकेंड। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक समुद्री सर्वेक्षण जहाज समुद्र के तल पर एक ध्वनि तरंग भेजता है जो दो पॉइंट पाँच सेकंड बाद एक प्रतिध्वनि या अनुगूंज प्राप्त करता है। समुद्री जल में ध्वनि की गति बारह सौ मीटर पर सेकंड है। समुद्र की गहराई क्या होगी? तो इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ, बाकी न्यूमेरिकल जब कराएंगे तो इसे अच्छे से समझ लेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, पंद्रह सौ मीटर। तो पहले आपको दूरी और चाल समय का फॉर्मूला लगाना है और उससे आप ये हाइट निकाल लेंगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु में ध्वनि के वेग से अधिक की चाल से यात्रा करने वाली एक वस्तु को कहा जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? पराध्वनिक। तो आप इसे ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन से सत्य असत्य हैं? तो पहला है, हीलियम गैस में ध्वनि की चाल नौ सौ पैंसठ किलोमीटर पर सेकेंड है। हाइड्रोजन गैस में ध्वनि की चाल बारह सौ चौरासी मीटर पर सेकेंड है। तो इसमें केवल बी सत्य है और ये क्या है, गलत है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर माध्यम में ध्वनि गति परिवर्तन परिवर्तित हो जाती है। इस कथन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही गलत है? तो ऑक्सीजन गैस में ध्वनि की गति 316 मीटर पर मिनट होती है। औसत जल में ध्वनि की गति चौदह सौ अट्ठानवे मीटर पर मिनट होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, ना ही ये सही है और ना ही B, option number C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही गलत है? तो पहला है, समुद्री जल में ध्वनि की चाल 1531 किलोमीटर पर सेकंड होती है। अगला है, जल आसुत में ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठानवे किलोमीटर पर सेकंड होती है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ना तो इसमें ए सही है और ना ही बी सही है, तो दोनों ही गलत हैं, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी भी माध्यम में जैसे ही हम बढ़ाते हैं ध्वनि की गति बढ़ जाती है। फ्रेंड्स, किसी भी माध्यम में जैसे ही हम क्या बढ़ाते हैं, तापमान बढ़ाते हैं, तापमान हम बढ़ाएंगे तो क्या होगा, ध्वनि की गति बढ़ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, तापमान, रिक्त स्थान में तापमान आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य असत्य है? तो पहला है, जल समुद्री में ध्वनि की चाल 1531 मीटर पर सेकंड होती है। हवा में ध्वनि की चाल 346 किलोमीटर पर सेकंड होती है। तो इसमें ये तो सही है लेकिन बी हमारा गलत है, तो option number A C correct हो जाएगा, केवल ए सत्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य असत्य है? पहला है, समुद्री जल में ध्वनि की चाल 1531 मीटर पर सेकंड होती है। अगला है, जल आसुत जल में ध्वनि की चाल कितनी होती है? चौदह सौ अट्ठानवे मीटर पर सेकंड। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? इसमें हमारे दोनों ही सही हैं, ए भी सही है बी भी सही है, तो ए और बी दोनों ही सत्य हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, विभिन्न माध्यमों में 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की गति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन विधान सत्य है या गलत? तो पहला है, एल्यूमिनियम में ध्वनि की गति बासठ सौ बीस मीटर पर सेकेंड होती है। अगला है, निकल में ध्वनि की गति 6040 मीटर पर सेकेंड होती है। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? इसमें ए तो हमारा क्या है, गलत है, और बी क्या है, सही है। तो इसमें केवल बी सत्य है, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, केवल बी सत्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब किसी वस्तु की चाल ध्वनि की चाल से अधिक हो जाती है तो उसे चाल पर यात्रा करने का कहा जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, पराध्वनिक चाल। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, जब कोई पिंड यानी कि वस्तु ध्वनि की चाल एक मैक से भी अधिक चाल से गति करती है तो उसे हम क्या कहते हैं, पराध्वनिक चाल। आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी इसमें हमारा करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का वेग अधिकतम होगा, तो किसमें होगा, एल्यूमिनियम में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। कितना होगा, आप इसको भी ध्यान रख सकते हैं, तीन सौ तैंतालीस पॉइंट उनसठ मीटर पर सेकेंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन 25 डिग्री सेल्सियस के विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की गति के बारे में सत्य है? तो पहला है, स्टील में ध्वनि की गति उनसठ सौ साठ किलोमीटर पर सेकेंड होती है। अगला है, निकल में ध्वनि की गति 6040 मीटर पर सेकेंड होती है। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? इसमें हमारा क्या है, कथन बी तो गलत है हमारा, कथन ए गलत है, बी सही है। तो कौन सा करेक्ट हो जाएगा, केवल बी सत्य है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विभिन्न माध्यमों में 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की गति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विधान सत्य है और या नहीं है? तो पहला स्टील में ध्वनि की गति कितनी होती है, उनसठ सौ साठ मीटर पर सेकेंड। अगला है, निकल में ध्वनि की गति बासठ सौ चालीस मीटर पर सेकेंड होती है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ये तो हमारा क्या है, इसमें सही है, लेकिन बी क्या है, गलत है। तो केवल ए ही सत्य है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन कितने पूछे गए हैं, तो आपको सबकी चाल ध्यान रखना है 25 डिग्री सेल्सियस पर, क्योंकि 25 डिग्री सेल्सियस पर ही आपसे पूछी जाती है, तो आप ध्यान रखेंगे। आप मात्रक से भी समझ सकते हैं, कुछ मात्रा का गड़बड़ करके देंगे तो मीटर पर सेकंड आप जहाँ देखें वहीं से सही माने, वरना आप इनके इन्हें याद ज़रूर कर लें। अगला क्वेश्चन है, यदि तापमान बढ़ता है तो ध्वनि की गति क्या होती है? तो आपको ध्यान रखना है, बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए एक तापमान पर ध्वनि की गति में अधिकतम होती है, तो किस में अधिकतम होती है? आपको इसे भी ध्यान रखना है, एल्यूमिनियम में। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, में ध्वनि की गति सबसे तेज होती है, तो किस में होती है सबसे तेज? स्टील में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो ध्वनि की यांत्रिक तरंग है जो विभिन्न माध्यमों में चल सकती है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। ध्वनि की चाल मुख्यतः माध्यम की प्रत्यास्थता तथा घनत्व पर भी निर्भर करती है। और ध्वनि की चाल सबसे अधिक किस में होती है? ठोस में होती है। और ठोस में सबसे ज़्यादा किस में होती है? स्टील में, यानी कि इस्पात में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस माध्यम में ध्वनि किसी विशेष तापमान पर सबसे तेज यात्रा करती है? तो किस पे करती है? लोहे। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही गलत है? तो पहला है जल समुद्री में ध्वनि की चाल 1531 मीटर पर सेकंड होती है। अगला है एथेनॉल में ध्वनि की चाल 1200 किलोमीटर पर सेकंड होती है। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ए तो इसमें हमारा सही है और बी क्या है? गलत है। तो आप देख सकते हैं यहाँ मात्रा का गड़बड़ है, तो इसलिए डायरेक्ट इसे गलत मान सकते हैं। तो ए सही किसमें है? केवल ए सही है, ऑप्शन नंबर ए में केवल ए सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही गलत है? समुद्री जल में ध्वनि की चाल 1531 मीटर पर सेकंड होती है। हवा में ध्वनि की चाल 346 किलोमीटर पर सेकंड होती है। फिर यहाँ मात्रक की गड़बड़ी है, आसानी से आप इसे अलग कर सकते हैं, तो ये गलत हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, केवल ए सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस पदार्थ में ध्वनि का वेग सबसे कम होगा? तो किस में होगा? वायु में। ऑप्शन नंबर हमारा बी डी करेक्ट हो जाएगा। तो ध्वनि की चाल माध्यम के घनत्व के समानुपाती है, अर्थात जिस माध्यम में घनत्व अधिक होगा उसकी ध्वनि की चाल क्या होगी? अधिक होगी। और जिस माध्यम में घनत्व कम होगा उसमें ध्वनि की चाल क्या होगी? कम होगी। इस चीज़ को भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिर वही क्वेश्चन है वही तरीके का। तो 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही गलत है? तो कथन दिए गए, वायु में ध्वनि की चाल 346 मीटर पर सेकंड होती है, आसुत जल में ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठानवे मीटर पर सेकंड होती है। तो इसमें दोनों ही सही हैं, ए भी सही है, बी भी सही है, तो यानी ए और बी दोनों सही हैं, तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि का प्रसार में अधिकतम होता है, तो किसमें अधिकतम होता है? आपको इसे भी ध्यान रखना है, ठोसों में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, ठोस में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस के भिन्न तापमान पर भिन्न माध्यम में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही गलत है? पहला है ऑक्सीजन गैस में ध्वनि की चाल 316 मीटर पर सेकंड होती है। अगला है औसत आसुत जल में ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठानवे मीटर पर सेकंड होती है। तो इसमें हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ये दोनों ही सही हैं, तो ए और बी दोनों सही हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि निम्नलिखित में से किस माध्यम में सबसे तेज़ यात्रा कर सकती है? तो सबसे तेज़ यात्रा किस में कर सकती है? ठोस पदार्थ में। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। और ठोसों में भी सबसे ज़्यादा ज़्यादा किस पे करेगी? इस्पात, यानी कि स्टील में। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज इतने ही क्वेश्चन रहने देते हैं। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपने प्रैक्टिस सेट के साथ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को Subscribe करना मत भूलो, चैनल को Subscribe ज़रूर करो। और आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो देख लेते हैं, शेयर नहीं करते, तो आप लोग प्लीज़ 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 आप वीडियो को शेयर करें और लोग जुड़ेंगे ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहेगा और आपकी प्रैक्टिस एग्ज़ाम के लिए ऐसे ही कराता रहूँगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ज़रूर वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।